नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत शुवागते दोस्तों केशे हैं आप शबी उमीद करते हैं कि मातारानी के शिर्वाज़श्य आप अपने शुविनकाल में बहुत यच्छ होंगे उद्दम शुफों का लाब ले रहोंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके राश्य के जितने भी जातके उन शबी के मन के शारी बाते हम बताने वाले हैं जी है दोसों एक प्रिकालश हे कहें, तो कुछ एसी कड़वी बाते हैं, जो कि दोसों आप मन में जानते हैं, लेकिन दोसों बहर में आप नहीं दिखा रहे हैं, जी हैं δोस्तों जितने भी आपके राश्य के जात तके इस दुनिया में अगर आप रहते हैं आकिर क्यों शमें आपको रुला रहा है आपके किश्मत में आपने कौन से शे आपकी एहीं जिनकी शेजा आपको आखरी मिल रहा है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पूरे ही विस्तार्षी बताने वाले हैं शाद शाद दोस्तों कलशी आप शिपी के जुनकाल में जो बड़ी खुशकबरी आपको मिलने वाली है उनके भी बारे में बात करने वाले है जो कि दोस्तों गरहों के इस्तिती बहुती परवल हो चुकी है आपके राश्य वालों के लिए बहुती बड़े मौके हैं जो कि दोस्तों आपके शामने आने वाले हैं कौन-कौन शे बड़े मौके हैं कौन-कौन शे बड़े खुशकबरी है जो कल से आपके सामने आने वाले हैं और कौन-कौन शें विश्यश बातें कल शें अब आपको अपनी जुनकाल में ढाल लेनी है कौन शें उपाय आप शुक्त करना चाहिए दोस्तों एक प्रकार्श के हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में वीडियो भले ही थोड़ी शी लंबी होगी लेकिन दोस्तों आ आपके जुनकाल में चल रहा है आप जिन शें परिशान हैं आखिर क्यों परिशान हैं कौन सी वज़ा है जिसके करना आप शिभी के जुनकाल में इतने शारी परिशानी आ रहे हैं आखिर दोस्तों ब्रमान के कुल 12 राश्यों में शें आपकी ही एक रिशी सी रासी है जिन तो आती है लेकिन दोस्वों वह खुशी किशी ने किशी तरह बदल ही जाती है तो आपके दुखों में वह खुशी आपकी मायश्य में बदल जाती है दोस्वों आकर क्यों इन शवी का वज़ा क्या है दोस्वों आज के इस वीडियो में हम आप शवी को बताने वाले हैं आपको अपने आप पर एकी नहीं होगा सचाई शुनकर आपके आँखों से आशू नहीं रुकेंगे बश हम यहीं कहेंगे एक शब्दों में तो दोसों वीडियो को आप अंत तक दिखिएगा जे दोसों आपको वहां गलती केशे शुदारना है और कौन से नहीं उपाय करने हैं जिसे आप शिवी के जुनकाल में शबलता के वहां नए मोड़ आ जाए जिनके आप कामना करते हैं जिन्दगी में जो भी परिशानी आ रही है शारी परिशनियां शमाप्त हो जाए दोसों शबी के लिए हम आपको बहुत ही बड़ी और बहुत ही महत्पुन जो दोसों एकर आप करते रहेंगे कि आगे क्या है तो दोसों आपको बी को शमज नहीं पाएंगे और अगर आप इनें अन्त तक द्याश देखेंगे तो दोसों हम आपको इस بात की गरैंटी देते हैं कि दोस्तों आज का यह विडियो आपको शच्चाई इसका बिल्कुल है आपके आशु लाएगा और दोस्वों आप अपने खुद से दोस्वों किसी और को नहीं खुद को कहेंगे कि आश्य हम यह गलती नहीं करेंगे और आपको यकीन भी होगा कि इहनी कलेतों के वज़़ेश आपको अपने जुनकाल में इतनी शम्यश्याइं इतनी परेश्याने देखन को मिर रही है जिए दोस्तों शारी शुमेशे आपकी शमापत हो जाएंगी हम इस बात का दावा करते हैं बश हम आप शे एक ही वादा एक ही निवेदन करते हैं और एक ही बात करते हैं कि दोस्तों आज के इस वीडियो को आप अंत तक बिल्कुली ध्याश देखिएगा दोस् आज का ये वीडियो आप शिवे के जिनकाल हें जह जिवनकाल के लिए कॉनशे वीडियो शावित होगा दोस्तों वह आप शोज भी नहीं शकते दोस्तों एक प्रेकारश को हैं ये वीडियो आपके लिए इश्युवर का दिया हुआ वरधान हैma Di hydint बहुती मेहनत बहुती गठन के इशाद आज के इस वीडियो का निर्मान किया गया है जो दोसों आपके इराशी के शबी गुनों को देखते हुए बनाया गया है आपकी गलतियों को देखते हुए बनाया गया है आगर कौन शिया आप कारे करेंगे ताकि आपकी जो शोईवा का एक नया रास्ता होगा. अगर आप इस वीडियों को अंत तक देखिंगे. जी, ये आपका दाईत और करते बहुता है कि अब आप जो भी गलतियों कीकिये हैं उन गलतियों को शभार लें और दोसुन आज इस वीडियों को आप अंत तक देखिंगी, तो ये भी लिए आपके गलतिष उदारने का पहला कदम है जी हां दोस्तों हम बश आप से यह वादा करते हैं कि आज की बाद से आपके शारी शमाश्याइं श्माप्त हो जाएंगी जी ज्यादा हम बात नहीं करेंगे इन शबी के बारे में हम आपको अभुशिद्य उन शबी के बारे म बात करेंगे जो कि दोस्तों आपके लिए बहुत यावश्यक है तो आए दोस्तों बात करते हैं पूरे विश्तार्ष उष्य पहले गरा आप इश्वर को सच्च दिल से मानते हैं किशी भी इस अपर को मानते हैं देवता है प्रम्पुजी देवता, वे आपके करमों की एक नई गठन करेंगे, आपके मस्तिष में एक नई ही ऊप्रजा को देंगे, जिन से आप रहाओं पर चलेंगे, इस रहाओं में आपको शुपलता की प्राप्ति होगी, दोस्तों ये जो बाते हैं, ये भक्ती भरा आ पाई बताते हैं इश्वर से जोड़ी कुछ यशे महत्पुन बातें बताते हैं जो कि दोस्तों आप शिवी के लिए बहुत ज्यादा महत्पुन और कारगर शाबित होते हैं जी हैं दोस्तों तो आई दोस्तों बात करते हैं हम आप शिवी को बता दें कि आपका जो राशी है दोस्वों बहुती श्वक्ष राशी है आपकी राशी के जो माता पिता एक प्रगार्श के हैं तो दोस्वों कर्मों के दाता जो हैं वो भगवान श्वेंग शनिदेव हैं जे दोस्वों आप शिव को विदा दे की आपकी राशी के शबशे बड़े कर्म फल दाता ही हैं जे इनके लिए आप हमेशा प्रियाश करते रहते हैं. फिर भी दोस्तों, ये जो आपकी राशी है, शमान में थोड़ा शक कम जो रहता है. कि दोस्तों, आप हमेशा दूसरों की इंचत करते हैं, और कहीं ना कहीं लोग आपको ठेस पोहुँचा देते हैं, आपकी श्यमान नहीं करते हैं इस जगह आपको बहुती दिल से खुद में दोस्तों इस शक महशूष होता है जिसे लोग को लगता है कि आपका इस दुनिया में कोई है ही नहीं लेकिन दोस्तों हम आपको बता दें कि आप अपने कर्टेव को भली भाती निवाते हैं तो दोसमों, वह कारे कब पूरा हो जातें, दोस दूसरा कब शुमज़ नहीं पातें और आप लोग इतना जिद्धी होते हैं कि उश्कारी को अगर आपने हाथ में लिए हैं तो दोसमों उन्हें पूरा करके ही दम लेते हैं राजनेती में अगर आप भाग लेते हैं तो दोस्तों आप लोग बहुत ही अच्छी त्रिकिशे राजनेती करते हैं दोस्तों अध्यात्म में आप शिविकी रूशी रहती है यानि कि भगवान के उपर भरुश्र आपका टूरत रहता है चाहे लोग आपको कुछ भी कह दे लेकिन आप खुद शे भगवान को कभी भी मीटा नहीं पाएंगे दोस्तों ये बात आप लिखवा लेजिए चाहे आप कितना भी कहेंगे कि इस धर्चुदर पर भगवान नहीं है भगवान होते तो हमारी शाथ इतनी बुराई नहीं होती दोस्तों ये सब चीज आप बोल लेते हैं किसे के शामने लेकिन खुद से अपने दिल से आप इश्वार को नहीं मीटा पाते हैं दोस्तों आप लोग गुरू का फल बहुत अच्छा प्राप्त करते हैं शमान शबीका करते हैं लेकिन दोस्तों जब आपकी बारी आती है तो दोस्तों जिनके उपर आप ज्यादा भरुशक करते हैं वो लोग आपकी शाथ तुना खरा नहीं उतरता है जिसे आप उनके शाथ रहते ही दोस्तों शहाता का भाव आपके अंदर हमेशा से है जिसे दोस्तों हमेशा आप दूसरों की भला के लिए ही कार करते ही किशी का बुरा नो हो जाए दोस्तों ये सब भी आप हमेशा कोई भी कार करने से पहले सोचते ही दोस्तों आप लोग जो होते हैं कभी भी खुद का शमान ने करते हैं दोस्तों दूसरों को खुश करने के लिए दोस्तों खुद को आप जोखी में डाल देते हैं आप हमेशा अपने परिवार की भलाई के लिए परिवार को खुश करने के लिए दोस्तों खुद की जो भी आपके अंदर जो भी एक्छाय होती है जो भी आपके अर्मान होते हैं दोस्द últimos Bowl उनका गला दवा देते हैं यानि कि दोस्दों खुद की आप care नहीं करते अपने परावारं की हमेशा आप care करते हैं उनको खुश करने के लिए आप बहुत ही नीचे तक भी जा सकते हैं दोस्तों इससे भाव आपके रहता है याना कि दोस्तों छोटा सा छोटा भी आप एशे कारी कर सकते हैं जो लोग कहते हैं तुम कौन शे कारी कर रहे हो लेकिन दोस्तों आप अपने परिवार के लिए उशे कारी को भी करने के लिए आप कि आपका जो दिल है उन्हें तभी ठीस मौझता है जब आपके शोचे वेशपने कड़ी मेहनत करने के बाद भी पूरे नहीं होते हैं जी हैं दोस्तों आप लोगों को बता दी कि आप करमशिल इंसान हैं करम पर हमेशा यकिन रहते हैं लेकिन दोस्तों कभी कवार एशी आप के जुनकाल में घटनाई हुई है या फिर एशी घटनाई शे आप गुजरे हैं जहां पर आपको लगा है कि कोई भी इंशान आपके शात खड़ा नहीं है और कुछ ही एशी लोग हैं जो आपको परिशान भी करते हैं जिसका आप हमेशा भला किये हैं वही लोग आपके ल दोस्तों पहली का जिवन आपके लिए बहुत ही अचा था पहले आप अच्छी कमाई कर रहे थे अच्छी तरिकेशे धन को अरजित कर रहे थे अच्छी तरिकेश अपने आपन कर रहे थे यानि कि दोस्तों घर परिवार में आपके विशारी चीज़ें थी जिनसे घर परि परिशानियां एक स्राइथ आ चुका है जिनका आपको शामना भी करना पड़ रहा है। दोस्तों कोई भी कार कर रहे हैं या कोई रोजगार है वैपार है उसमें लगातार आपकी अर्चने आती रहती है। कोई परिशानी शमाप्त नहीं हो पाती तो दोस्तों कोई और परिशानी आपके जुनकाल में आ जाती है यानि कि दोस्तों जुनकाल में परिशानीयों का नाजवाना आपके लगे रहते हैं कभी आप दोस्तों अच्छी तरीकेशे खुश नहीं हो पाये हैं शबलता का मूँ मानो दोस्व आक्षिव की जुनकाल में पिछले कईश मिशने आये हैं खुशियां आपके द्वार शिमानो रूट सी गई है जियां दोस्व यह आपकी जुनकाल में चीज़ें हो रही है दोस्व बार बार अर्चने आना दोसों ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है दोसों जिनकी जुँकाल में अर्चने आती है दोसों वही जानता है भले दोसों आपकी एक यह खाशियत है कि आप अपने कमजूरे अपने मुश्यूपतों को किशे के शामने जाहिर नहीं करते तो पेशे पेशे भी आपके पास टिक नहीं पाते है जो दोसों पेशे आपके जुनकाल में आते हैं लेकिन दोस्चों पेशे इधर से आते हैं तो दोस्चों पेशे किसिने किशी रूप में उधर चिले जाती है आने कि दोस्टों, बिगन हो, बदाये हो, शमाखें हो, आपके जुणकाल में कई परकार केशी, मुश्य बित आती है है, जब दोस्तों, आपकी जो भी थोड़े शिकमाई, आपने किये हैं, दोस्तों, वो भी आपके हांट से चल आप इने अंतर तक ध्यान चे दिखिएगा जिए दोस्तों हम आप शुव को बता दें कि आप शुव के जुनकाल में जो भी परिशाने चारे वह उन सारे परिशाने शुव अब मुक्ति पाने का शुव में आ गया है जिए दोस्तों उन शुव के लिए हम आपको उपाय बता जाएंगे, जीयां दोस्तों, हम देख पा रहे हैं कि आपके उनकाल में पेशे कभी भी ठीके नहीं है, और पेशे काही जगा आपके अटके हुए है, जीयां दोस्तों, पेशा आपको वापस नहीं आ रहे हैं, जो पेशा आपके को उदाय दिये हैं दोस्तों वो पेशा देने में आपके कतराती ही उंदिक दोस्तों आप कर्ज देकार फंह बहुँंशक गए हैं जी अason आपको जिसने कर दिया है तो स्वकस्रा वापस लेने के लिए आपको परिशान भी कर रहा है तो सो हम आप शेको बता दें कि यश में जितना शमश्या है उन शभी का कारण क्या है आखिर क्यों ये किश्मत आपको रुला रही है आखिर क्यों शमय आपको रुला रही है कौन-कौन शी गलती करते हैं दोस्तों शाथी-शाथ कई बार एशा होता है कि बंते-बंते कारी भी आख निससे आपकी किश्मत आप शुर्च वर्षी रूट जाती है जब किश्मत किश्य से रूट जाती है तो दोस्तों राजा को भी эффett बना देती है जिए दोसनों राजा को भी रंक बना देता है इसले दोसुं कर्म जरूर करें इसले दोस्तों इस बातों को आप भी ध्यान में रखें । तो अप अपने घर में कविभी टूटे फुटे बरतन को बिलकुल ना रखें जो भी आपके घर में व 1996 भा निकाल लेकिन दोस्वों कुछ बुरे कारे के वज़ेशे जो शौभाग होता है वो दुरुभाग में बदल जाता है और दोस्वों उनका पहला जो कारण है यही है कि टूटे बरतन का घर में होना दोसों जो भी आपके घर में कैसे टूड़े बढ़ता है या फिर फटे फोटो है किशे जो दोसको भी वस्तु आपके घर में टूटा उपटा है तो दोसों उन्हें तूरंत ये घर शे बाहर कर दे घर में एशा कोई घड़ी है जोके दोसों से आपके किश्मत की जो भी तरकी हो रुख जाती है दोसों जोती शास के माने तो दोसों तूरंत इन सबी चीजों को घर शे बाहर फेंग दना चाहिए इस शे व्यक्ति का शोभाग दुरुभाग में बदल जाता है चलते किश्मत भी रुख जाती है गर आपके घर में बंद गड़ी है तो दोसों आईशे ही इन चीजों को आपको हरशे बाहर निकाल कर फेंग देना है इन शे ही आपके शोभाग दुरुभाग में बदल जाता है और इन शे किश्मत आपको शमे आपको रुलाती रहती है घर में रखने अशे इन सबी चीजों का नकार्तमक अशर पड़ता है और मातालक्षमी अशे घर में कभी वाश नहीं करती दोस्तों काफी दिक्कते होती रहती है दोस्तों इस बात का आपको बश ध्यान देना होगा जिहां दोस्तों ध्यान देना है शादे शाद हम आपको बता दे कि दुसरी जो बात है दोस्तों खराब हुए वस्त्र जिदोस्तों अगर आप खराब हुए वस्त्र किशी भी इंसान को दान करते ही चाहे दोस्तों वह इंसान कोई अशययोग है या फिर कोई इंशान एश्य है जो आपके घर में बिक्षा लेने के लिए आए है कोई गरीब मजदूर एश्य हसाय व्यक्ति है जिनको आप दान कर रहे हैं तो दोस्तों भोल कर भी खराब वस्तर का दान मत की जिगा खराब वस्तर का दान अगर आप करते हैं तो दोस्वों आप कीशी और के घर में दुर्बागी को भेज रहे हीं और दोस्वों इश्वर ये चीज को कहीं न कहीं जरूर ही देखता है और उनके दुर्बागी को आपके घर में वो व्यक्ति छोड़कर चला जाता है इसलिए दोस्तों कभी भी खराब चीजों का दान आपको नहीं करना है खराब वस्तहीं ही नहीं, खराब कोई भी वस्तु दोसों जो कि टूटे-पूटे हो, खराब चपल ही, टूटे-चपल हो, आपिर कोई बी चीजों का आप दान करें, ध्यान रहे, दोसों वो चीज बिलकूल ही नई होने चाहिए, अगर आप दान नहीं करते हैं तो दोस्तों कोई बात नहीं है लेगिन दोस्तों टूटे चीज़ों का भी आपको दान नहीं करना है इश्य भी आपकी जो शोभाग है उन्हें दुरभागी शुरू हो जाती है जी दोस्तों वासुत सास्त के इंसाब से दोस्तों ये सब चीज अगर आप दान कर रहे हैं तो दोसों अपने मन की अंदर गलत मांसा बिल्कुल ही मत रखें जिया दोसों एशा मत कीजिए गाकी दोसों इनको क्या पता होगा दोसों अगर एशा ख्याल आपके अंदर आता है कभी भी आपकी इशी को ठगने का प्रयाश करते हैं दोसों चाहे वो एक भी रुप्या हो या फिर दस रुप्या हो दोस्व एशे आपका जो ख्यालात है इनसे भी आपका जो शोभाव है आपके जो अच्छे शोकर्म है दोस्व आपके एक ही बुरी कर्म से वे शारे शोकर्म खराब हो जाएंगे और आपका शोभाग दुरुभाग में परिवर्तन होना उशी दिन से शुरू हो जाएगा और जब भी आप एशे गलत माशा रखकर किसी को भी कोई चीज दान भी करते हैं तो दोसों उनका फैदा आपको नहीं मिलेगा जी हाँ दोसों जब भी किसी चीज का दान करते हैं तो दोसों सच्चे मन शे आप उने दान किजीगा जी हाँ दोसों अगर आपने किशी को कोई भी चीज का दान किया है बिना गलत माशा रखकर तो दोसों उस चीज का आपको पूरा फल मिलेगा शादे शाद कभी भी किशी शे मुक्त में कोई भी चीज ना ले जी हां दोसों कहा जाता है कि कभी भी किशी शे कोई चीज एश्चेवाएं को फिरी में नहीं लेने चाहिए जी हां दोसों हिशा अगर आप अपने जुनकाल में कभी भी करते हैं तो दोसों इनका बहुती बुरा अशर आप शबी के घर परिवार पर पढ़ता है आपके किशुमत पर पढ़ता है दोसों इश्च का मुल्य जरूर आपको चुकाना चाहिए वरना दोसों ये कर्ज आपके कर्मों में रह जाएगा क्यों दोसों वो जो व्यक्ति आपको कुछ दिये हैं दोसों उन्हें आपको जो चीज़ दान किया है दोसों बिल्कुल ये शच्चे मन से दान किया तभी उन्हें उस चीज़ का त्याग आपको दे कर किया है और दोसों उनका करम अच्छा हो गया लेकिन आपके पास होते हुए भी अगर आप उन जब चीज़ों को ले लिए तो दोस्वों इन्हें आप शुबिक जुनकाल में तुरुभागे पैदा हो जाएगा जे दोस्वों तो दोस्वों आपको इसे जिशों को बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए और इसे जो कारे करते हैं उनके जुनकाल में मात्र 10-15 दिन के ही अंतर दुरुभाग आने लगती है काम गलत होने लगते हैं काम बिगड़ने लगते हैं जे दोस्वों इसके लिए कोशिश करें कि गरीबों को आपको भोजन कराना चाहिए जे दोस्वों अगर आप इशा गलती कभी अपने जुनकाल में किये हैं तो दोस जो एक प्रकरसिक कभजा कर लेते हैं तो दोस्वों आठारा दिन तक आपको बश गरीमों को कुछ ना कुछ आशायों को कुछ ना कुछ दान पून करना है शाथी शाथ भोजन भी करना है दोस्वों आपके अपनी इच्चान उशर आप भोजन अश्कते हैं शादे शाद आप शिग को बदा दे कि अपने किचन में अगर आप कोई भी जूठा बढ़ता रखते हैं तो दोस्वों आपके घर में अनुपुर्णा देवी की वाश होता है आपकी किचन में तो आपके घर में कभी भी बरकत नहीं होती है इसे और माता लक्ष्मी भी नराज हो जाती है जो कि धन की देवी माता लक्षमी है, उंशे नराज हो जाती है, शाथी शाथ इससे बुद्ध की दिकते आती रहती है, जो गर में इससे बृद्धी भी रूख जाती है, रुजगार में काफी रुकावटें पैदा होती रहती है, शायद दोस्वों आपको इन सबी बातों को अब ध्यान में रखना होगा, गलत वयवशाय करने वाले जो भी लोग हैं, जो गलत तरिके से पेशे कमा कर पेशे को अपने घर में ला रहे हैं, और अपने घर का जीवने आपन कर रहे हैं, तो दोस्वों आप शबी को बताएदें कि ये आपके लिए आने वाले शमे दु विरतन लाये और दोस्वों भी आपने इन शारी गलतियां को किया है, दोस्वों इनने दूर करने लाikन आपको बहुनद गरीबों को दूआ लेना है, इस्वों आपके बहुत शारी जो भी गलतियां है वा इष्यवर चमा करेंगे, जीध सु कर्म ही परदहान हैं, जीध चार्यों में शुपलता की प्राप्ति करूंति दिश्वों ये स्ट गलत भावना कभी किशी के अंदर नहीं होना यह भी एक प्रिराशी बहुत इह पुने नकार्तमक हों सब्सक्री जियर दोच्चे कभी अपने मन के अंदर आपको नकार्तमग शोच नहीं लाना है जी दोस्तों इसके अलवा गलत शोच जो आले वेक्ति जो भी होते हैं घर में दोस्तों किशी भी रिस्ताक में कड़वाहट पैदा करते हैं किसी के यहाँ चुगली करते हैं किसी के यहां दोस्वों मध्भेत करवा देते हैं दोस्वों इनसे आपके जिवनकाल में दुरुभाग आने के शमभावना बढ़ती है इसलिए आपको किसी दो वेक्ति के बीच में जाकर फूट पेदा बिल्कुल भी नहीं करना अगर दोस्वों आप यह गलती किये हैं तो दोस्वों इनके लिए भी आप बहुत इशर लुपा है कि दोस्वों अगर आप यह गलती किये हैं तो आपको शनिवार के दिन शनी मंदरी में जाकर शर्षों के तेल को और पित करना चाहिए और भगवान शनिदीप कर्म फल दाता भगवान शनिदीप शे आपको छमा पराती करना चाहिए कि हमसे जो बहुल हुए है प्रबू हमें अबुल शमज कर छमा कीजिएगा दोस्तों इनशे आप शुव की जुनकाल में फिर्शे बदलाव होंगी और जब भी आप मंदिर जाते हैं तो दोस्तों वहाँ पर बेठे जो भी जो भी लोग होते हैं दोस्तों उन्हें आप जरूरी कुछ न कुछ दानफून करके ही वापस आईएगा कि दोस्तों मंदिर में बेठे जो भी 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 खारी होते हैं उनके उपर भगवान शुनेदेब का प्रकोप होता है इसे के कारण वो लोग अपने जुनकाल में इतने परिशान रहते हीं अपने जुनकाल में इतने शारे दुरुभागी को देखते हुए वो मंदिर की शुनियों में बेख मांगते ही तो दोस्तों अगर आप उभाश में उनको कुछ दानफून करते हैं भोजन कराते हीं तो दोस्तों से भगवान शुनिवे परिशन होंगे क्योंकि उनके प्रकोप उनी के शाथ है और भगवान शुनिव आपके अच्छे करमों को देकर आपको दोस्तों अच्छा अफल देंगे आपकी गलतियों को शमा करेंगे आपकी जुनकाल में जो भी दुरुभाग हैं उन्हें शौभाग में बदल कर फिर शे आप शुब की जुनकाल में खुशियों की नए लियार को देंगे जी दोसतों इन इस शभी बातों को आपको अपने जुनकाल में ध्यान रखना है और ध्यान रखने की आपको बहुत ही ज़्यादा अउश्यक है दोस्तों गलती हरेक इंशान सु होती है लेकिन दोस्वों वो इंशान गलत नहीं होता जो शमे के शाद गलतियों को शुदारने की कोशिश करे दोस्वों गलत वो इंशान होता है जो दोस्वों कभी अच्छा करने की नहीं सोचते हमेशा गल धरना है अपने मन में रखते हैं लोगों को ठगने के बारे में सोचते रहते हैं दोस्वों आगे चल कर कभी अपने जुनकाल में खुश नहीं रह पाएंगे क्योंकि आज उनके जुनकाल में पेशे हैं ये बात याद रखे लेकिन दोस्तों आने वाले शमे में उनको भी भगवान शुन्देप के कर्मों का फल को जहिलना पड़ेगा। जहां दोस्तों तो दोस्तों यह भी दुर्भागी का एक बहुत ही बड़ा कारण है। जहां दोस्तों अगर कोई व्यक्ति दो नम्मर के कारी करके आपको किसी भी चीज़ को शंस्ते में दे रहा है। दोस्तों चोरी किया हुआ शंस्ते में दे रहा है। और आप उन्हें ले रहें तो दोस्तों इसे भी आपका भागी खराब हो जाएगा। तरसल दोस्तों जो भी कपड़े आपको दे रहे हैं। दोस्तों कपड़े का जो कारख वै शुक्र का कारख होते हैं कपड़े। और दोस्तों चोरी की विवस्ति को पहनने शे शुक्र गरह। और माता लक्ष्मी दोनों ही रूष्ट हो जाती है। आपकी जुनकाल में काभी परिशानियों का शामना करना पढ़ता है आपको। जे दोस्तों ना कि खराब वस्त्र कभी नहीं पहनना चाहिए। जिया दोस्तों अगर आपके पास अच्छे वस्त्र है और उसके बावजुद भी आप अच्छे वस्त्र नहीं पहनते हैं। गंदे मेले हुए वस्त्र को आप पहन लेते हैं। इस्चे भी दोस्तों व्यापक किश्मत खराब हो जाती है। कि दोस्तों जो भी शादक होता है उनके जुनकाल में लगतार कुछ ना कुछ दिकतें अर्चने आती रहती है और दोस्तों उनके किश्मत उनसे रूट जाती है जै दोस्तों अगर आप विश्यकार किये हैं गलती किये हैं तो दोस्तों इनी से आपकी किश्मत आप से रूट भी ओश्याजों गई है दोस्व इस बात को आपको विश्येश ध्यान में रखना हो गइशा करने से मातालक्ष्मी जी भी नाराज हो जाती है और धनकी हानी होते रहती है आदे शा偲्त अगला बाद जिनका आपको भिशेज ध्यार रखना चाहिए दूस्तों अगर आप पढ़ाई करते हैं तो दूस्तों अगर आप पढ़ाई नहीं भी करते हैं अपने जोनकाल में आप सिखशित वेकती है तो दूस्तों अपना बुरा शावित होगा इसलिए आपको धन्शम्मदे धानियां होने लगती है इसलिए दोसों कलम का इस्तिमाल करतेश में शावधानी बढ़ते और किशी को भी कलम ना दे जे दोसों अगर आप दे भी रहे हैं तो दोसों उस कलम को तूरंधी वापस ले ले हमेशा के लिए कि दोसों नुक्षान दायक होता है इसलिए दोसों इस बात को आपको बिल्कुल ही ध्यान बेखना है दोसों ये बात बहुत ही महत्पून है जे दोसों दोसों हम आप शुब को बताते कि आपकी जो राशी होती है वे शबी राश्यों में करम परधान राशी माने जाती है इस अपने जिनकाल पम अपने शुभागी की प्राप्ति नहीं कर पाते ही जिया दोस्तों आप श्वी को बता दें कि हैं जो भी यशा करते हैं उनके जुनकाल में माता लक्ष्मी और उनके भाग दोनों ही subdivर जाती है और बहुत आने लगती जे दोसों प्राचिन काल से ही या चेज प्रचलित है कि दोसों इस तरियां घर में लक्षमी होती है इसके लिए दोसों उशका सम्मान करना घर में खुशियां और बरकत के शमान माना जाता है तो दोसों आपको अपने जुनकाल में अब बुशे इन बातों का ध्यान लखना ह कि घर की जोबे इस्तरी हो बाहर की जो भी कहीं की इस्तरी हो दोसों उनका आप मान भूल कर भी नहीं करना है अगर आप उनका आप मान की हैं तो दोसों दोबार आप उनका शमान कीजी आदर कीजी और शाद शाद उन्हें खुश करके ही आप जाइए दोसों इससे आपके घर में खुशियां बर्कत और माता लक्षमी का वाशोगा बृद्धी रिद्धी शीदी सभी आपकी जुनकाल में होने लगेंगी जिया दोस्तों अगला जो चीज है अगर आप कभी भी किशी से कर्ज लिये हैं तो दोस्तों उस पैसा को आप जरूरी चुकाएं जिया दोस्तों पैसा लिये हैं तो दोस्तों जल्द ही जल्द आप इने चुकादें नहीं तो दोस्तों आप शिव को विदा दे कि इन्षे आप शिवी का इस्ट देव महादेव बिल्कुली क्रोधित हो जाते हैं जे दोस्तों आप शिव को विदा दे कि आपकी राशी के जो इस्टे वरना दोस्तों जो शमश्यां darienne चलते ही रहएंगे दोस्तों किश्मत खराब होआती है जब हमारे भगवान जी हैँ अच्छे नहीं होते हैं को बढ़न के शात रहने वाली जीव भगवान के कारक होते हैं जिर आ नहीं होते हीं उसको घ्व gider बनाये उसको भगवान ने बनाया इसे चीजह के शाथ लडाई कर देना एसी चीज़ा को मारना पिटना दोसों इनसे हमारे शाथ कभी भगवान खुश नहीं रहते हैं जित उस इनसे भी भगवान हमसे नराज हो जाते हैं चाहे दोसों आपके जुनकाल के कोई भी चीज़ हो सकती है गाय हो शकता है भेंश हो शकता है कोई भी जानों हो शकता है कुटा बिल्ली पकड़ी कुछ भी ऐसे चीज़ जिनको हमने नहीं बनाया दोसों उसको भगवान ने बनाया उनके शाथ हमें कभी भी लड़ना नहीं चाहिए उनको मारना पिड़ना कभी भी नहीं चाहिए दोसों अगर आप एशा करते हैं तो आप शवी को बता दें कि एशा करना आप शवी के घर में दुरभाग के लाने के बराबर है जे दोसों शबसे पेल आप शवी को बता दें क कि आप शिवी का जो शुभाव होता है कभी भी दोस्तों किशी के शाथ चल करने का नहीं होता है लेकिन दोस्तों अगर आप कभी भी अपने जिनकाल में इशा गलती करते हैं इशा कभी भूल करते हैं जब आपके मस्तिज में बहुशारी गलत धर नहीं होती है अगर आप वै शुभर से शमा मांगना है और दोस्तों इश्वर आप को शमा अगर करेंगे तो दोस्तों आपके गरव कि जो इस्तिति होगी उनमें बहुत शारी बदलाव आपको द्खन को मिलेंगे और जिनकाल में शारी शमीशाएं खत्म होने वाली है जिया दोस्तों आप शिपी को बता दें कि आपके जुनकाल में अभी जो गरहों की इस्तिती है वो बहुत ही महत्पूर बन रही है और दोस्तों गरहों की इस्तिती आपके शाथ महत्पूर होने शिए कल से आप शिपी की जुनकाल में कौन-कौन शी बड़े खुशकबरी आप शिपी को मिलन पलंगना है और दोस्तों इश्वर की परती आपको हुमेशा बिल्कुल या बिश्वासि बनकर रहे ना दोस्तों कभी भी अपने दिल में आप इशा मत सुचे गया कि दोसों इश्वर नहीं है जिया दोस्तों हालां कि आप शिवी के जितने भी जातक हैं इश्वर पर अटूद बिश्वास करते हैं दोस्तों लेकिन कभी कबार बोलें दोस्तों गलत धरनाईक वज़स्चे गलत संगत के वज़स्चे जियुनकाल में बहुत आरी परिशनियों होती है जिया दोस्तों तो ऐई दोस्तों अब बात करते हैं कि कल्स आप शिवी के जिनकाल में बहुती बड़े परिवरतन होने हिए जो भी आपने गलतियां के आपको दिहर मेरखना है शादि शाद दोस forgthing कल के आपके जुनकाल में गरहों की क्या सिति बनने वाली है हम आपको आगे बताने वाले शादि कौन से खुशकपरी आपको मिलने वाली है कौन से जुनकाल के आपके वोए शपने साच होने वाले हैं कल से तो ये दोस्तों बात करते हैं शब से बिले आपको बदा दें कि आपके जुनकाल में अभी जुग गरहों के सिती है कल से आप शिव के जुनकाल में धनयोग, राजयोग और शुक्षमर्दी योग का भी निर्मान होगा जिन के कारण मता लक्षमी और भगवान भोले नात का भी अशिम अशिरवाद आप शिव के शाथ रहने वाले हैं जे दोसों और यश में आप शिव को बता दें कि जो भी आपकी तमनाएं हैं जो भी आपके एक्छाएं वो पूरी होने वाली हैं बशरते दोसों आप शिव को बता दें कि आपको अपने घर में बुड़े बुजरों का शमान करना है उन्हें शबी का शिरवाद आपको अपने जुनकाल में अब करने है जो भी आपने गलतियां किया है दोसों वे आपके लिए कोई बड़े चीज नहीं है लेगन दोसों अगर आप अच्छे कारे की शुरुआत कर रहे हैं तो दोसों ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज है दोसों कल से आप शिरवाद की जुनकाल में एक नए जिवन शुरू हने वाली है कि दोसों आप शुरु को बता दे कि ये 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 शुरु को बता दे कि य भीं शमार्णों में अपना नाम पढ़ा शक्ते हैं माशमान बढ़ा , याश्म παी गर्षों की इतिति बहुत ही परवल है आप शब्व के लिए दोस्वे आपको ये गर्षों का पुरा ही पुरा शाथ मिलेगा दोसों कल शी आप शुबी का वक्त बहुत ये अच्छा रहने वाले हैं शंता शंबंदी जैसे की बिभाद नोकरी त्यादी दोसों इसे अगर आप योजना बना रहे हैं तो दोसों आप शुबी की योजनाई शपल होगी मेहमानों की आवाज आही रहेगी शाद शाद आपको बता दे कि यह जो शमय है आप शिवी के लिए शमय बहुती गती पूर रहेगा गरन अचितरों की जो चार रहेगी दोसों उनका शुब परभाव आप शिवी के उपर पड़ेगा आपके पक्ष में यह शमय रहेगा जे दोसों यह शमय दोसों आपके पिछले जो भी शमय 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 आपके जो उनकाल में चल रहे थे जिनसे आप बहुती परिशान थे दोसों वो शमय शमय कल से खत्म होंगी और प्रभार शमन्द जो भी करता है डो सदिनकाल में तरटकी कि नवह स्थ तक जाने वाले हैं जड़ों लाभ के नए मोकेस में आपPoint स्थ में आपको मिलनेए वाले हैं जहीं स graphics ゃह हम दोसों, आप शुने को बिदा दें कि आपको उहानी निश्चित है, जै टोस दोसुई आपको उहानी पुछेगी, इसलिए आप पर जिसवी चेत्र मेr जाते ही, दोसों आपको किशी पर भी आंक मूंद कर भरोषा नहीं करना हो, चाहिए हो दोसों, किशी के साथ रिस्ते की थन लेंदेन की बात हो शवी में दोस्रों, आपको श्यावधानी पुर्वक ही कारग करना है। भरपरवार के शदwieश्य को मालूम होना चाहे कि दोस्रों आप पेशा किशी को दे रहे हैं, चोरी शुपे पेशे किशी को आप ना दे दोस्वों ये शमय ये आपके लिए नुक्षांदायक हो शकते हैं इसलिए दोस्वों इस पर आप ध्यान रखें शादि दोस्वों अगर आप प्रॉप्टी खरिदना चाहते थे मकान वहान खरिदने की जो भी आपके शबने थे दोस्वों अब वो शब सच होने वाले हैं आप नए मकान वहान की खरिदारी कर सकते हैं शमय आपके लिए बहुत ये अच्छा है आपको इस बात की जानकारी दे दें कि दोस्वों ये जो शमय है आपके राशी के लिए इसे शुरुप से बहुती महत्पुन शाबित होगा और यह श्मी बश आपको क्या करना है कि अपने गुष्चे पर अपने जो भी अबदर शवभाव है दोसों इन पर आपको नियंतर रखना होगा दोसों आवश में आकर जोश में आकर कोई भी आप गलती ना करें दोसों अनित्हा आप शवभी को शमे नुक्षान भी देख शकता है जै दोसों गुष्चे पर आपको अपने आवश पर नींतर रखना गुष्चि को कंड्रोल करना बहुती ज़्यादा आपश चंगे दोस्तों इन बातों को आप ध्यान रखें यश में जो लोग नोकरी प्राप्ती रोजगार के लिए भटक रहे थे दोस्तों उन्य सभी को अच्छे नोकरी की प्राप्ती होगी मन चाहा रोजगार यश में आपको मिलेगा दोसों मन और घर परिवारेश में आपका भरपूर खुश रहेगा हम आपशी को बता दे कि धनलाप की कुछ यशी आउस्षर आपशी को प्राप्त होंगे जिनसे आप अपने आर्थी की सिद्धों को बिल्कुली बदल सकते ही शादे साथ दोसों यशी में आप बेफिजुल के खर्चों से आपको बचना होगा संतुलित बजर को आपको बना कर रखना होगा जी दोसों आप शुभी को बदा दे कि यदि कोई श्बंदी कोई भी मौमला है तो दोसों नमें शुदार आएगा और जो भी पक्ष है वो आपके ही पक्ष में आएगा जी दोसों शादे साथ दोसों आपको बदा दे कि आप जो भी कार करें दोसों बिल्कुली एक नमर का कार हो जो भी कार करें उनका शारिक अगजात साथ हो कोई भी आपको इशया शत्रू है जो भंशाने के हमेशा कोशित करता है तो दोसले शे गलती आपको ने करने के आप भंस जाए हमेशा शारे खागजात शात रहे ताकि आप किसी के भी नजरों में बुरी ना बने जिया दोस्तों, शादिशा हम आपको ददा दें, शादिशा दोस्तों हम आप शुबिक उपधा दें कि गरहों के स्तिय नचतरों की जो चाल हो आपके इशात है, बस आपको थोड़ी से शावधनी बरतनी है और अपने जुनकाल में जो भी शबलताया आ रही है उनका वस आप आपको लाब उठाना है, जिया दोस्तों, अगर आप एशा करेंगे, तो दोस्तों हम आप शुबिक बदा दें कि आपकी तरकी देखेश में आपकी आजपड़ों की लोग जलने वाले हैं, और दोस्तों इंशे बचने का वस यही एक शरल उपाय है, कि आपने कारे के प्रत पासर सेचते रहना होगा, खान पान पर ध्यान देना होगा, दोस्तों, कोई आपको इलर्जी हो शकती है, जो कि दोस्तों, आपको थोड़ाशा श्वास को लेकर परिजानिया देखने को मिल सकती है, इसलिए दोस्तों इश में आप खान पान को लेकर थोड़ा शाधन रख आपके अच्छे वावार की प्रति आपको ये बहुत शारे एशे कारी मिलने वाले हैं जो कि दोस्तों आपके लिए बहुत ही महत्पूर होगा जी हां दोस्तों तो दोस्तों ये थी आपकी जुनकाल में एक नए दौर की शुरुआत दोस्तों जो भी आपने गलतियां किया था उन्हें शवी के रही बारे में हम बात किये हैं शाती साथ दोस्तों कल से आप शुकर जुनकाल में जुग रहों के तती बनी है जो खुशकबरी आपको मिलने वाली थी दोस्तों शवी के बारे में हम आपको बताए हैं तो दोस्तों वीडियो थोड़ी शील लंबी हो गए लेकिं दोस्तों गर आप अंतर तक देखे हैं तो दोस्तों आपको भी पता होगा कि वीडियो में बहुत शारी शमे लगए हैं जो कि दुस्वर आपकी शमे को अच्छे बना सके शमे लगा लेकिन दुस्वर आपकी जिनकाल को बहतर बना सके उसे दूस्वर हमारा ये महनत शफ़ल हो जाएगा तो दूस्वर वीडियो को लाइक और शियर करना बिलकुल न भोलें शारी सा दोसनों से चैनल पर नए हैं तो दोसनों से चैनल को सुब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना बोले